दोस्तो नमस्कार मैं मुकेश सिंग राजपूत आपके अपने चैनल मुकेश यो निम्रोजिस्ट में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तो आज हम जिस अंक पे बात करेंगे वो अंक है पांच पांच अंक के लोग कैसे होते हैं, इनका सभाव कैसा होता है, इनके मैरे जीवन कैसे रहते हैं, इनका लखी रंग कोन सा होता है आज हम इस वीडियो पे चर्चा करेंगे दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि जो भी लोग इस वीडियो पे नए आये हैं तो प्लीज हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने मित्रों को ज़्यादा से ज़्यादा सेयर करें अब बात करते हैं पांच अंक की जिसकी जनम तारिक पांच हो चौदा हो तेईस हो इसका टोटल अंक पांच अंक बनता है पांच अंक का स्वामी मर्कुरी याने बुद्ध मर्कुरी के बारे में कहा जाता है कि मर्कुरी सौर मंडल का सौरी के सबसे नजदी का ग्रह है इसलिए ये ग्रह क्या करता है कि सूरी की परिकर्मा सबसे जल्दी करके आ जाता है पर अपने सरकल में कहीं न कहीं सलो देखा जाता है इसलिए इस अंक के जातकों को देखा जाता है कि इस अंक के जातकों के चेहरा भोला भाला मासूम दिखाई देते हैं और थोड़ा सा और आलसी प्रविर्ति के होते हैं, हमेशा किसी काम को मना नहीं करते हैं, कर देता हूं, हो जाएगा, आप चिंता मत करो, ऐसे सब्द का बार बार इस्तमाल करते हैं, बुद्ध अंक्य के जातकों में ये देखा गया है कि इनकी बुद्धी भी पहुत सार्फ होती है, ये दिम जिसको ये कभी नहीं जानते हैं, कुछ दिन के हार्ड वर्क करने के कारण उसमें इन्हें एक अच्छी सफलता मिल जाती हैं, इस अंक्य के जातकों का वेवार इतना प्यारा होता है, कि दूर दूर के लोग इनके वेवार के कारण इनसे जूड़ना पसंद करते हैं, इस अ बिलकुल उठना नहीं पसंद करते हैं, ये हार्ड वर्क करके साथ साथ ये साथ दिमाग के भी मालिक होते हैं, और ये एक जिग्या सुपरविर्ति के लोग होते हैं, एक काम करना बिलकुल पसंद नहीं करते हैं, इनमें पैसे कमाने की भूख बहुत गजब रहती हैं, पै साथ कई बैपार करते हैं अगर इनका मित्र सरकल देखा जाएं तो कहते हैं कि उम्र के 20 या 25 साल के अंदर इनकी बहुत मित्रता रहती है पर 25 के बाद ये देखा गया है कि इनमें गिने चुने एक या दो मित्र ही इनके पास बसते हैं क्योंकि ये बहुत इमोशनल प्रविट्टी की लोग होते हैं बोले भाले होते हैं इनको कोई भी लोग हमेशा इमोशनल करके इनके साथ दोखा दे देते हैं और ये दोखा खा भी जाते हैं दोखा खाने के कारण कई बार ये धीरे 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 करकर अपनी मित्रता इनकी कम ह होती जाती और एक दो ही लोग इनके साथ लास्ट तक देखे जाते हैं इस अंग के जातक का चेहरा भोला भाला मासूम होता है और चेहरे के साथ साथ ये अपनी जिंदगी में एक अच्छे बैपारी के रूप में देखे जाते हैं इन जातकों का विवाहिक जीवन देखा जा कि दो विवा होने की संभावनाय सबसे जादा होती है इस अंक के जातको का अधर लिव रिलेशन भी कई देखा जाता है कई महिलाओं के संपर्ख में भी रह सकते हैं क्योंकि यह बहुत इमोशनल होते हैं और किसी के कारण इमोशनल अटेजमेंट में सबसे जादा देखने को मिलता है पांच अंकों की सीरीज को देखने के लिए सबसे पहले यह देखा जाता है कि एक अंक से लेके नौ अंक के सीरीज में पांच अंक बीज में आता है इसलिए इस अंक वाले वेक्ति का उपर के चार और नीचे के च सबी से मित्रता देखी जाती है यह अपने तरब से ज्यादा सत्रू किसी को नहीं मानते हैं यह हर लोगों के साथ मिलके रहना चाहते हैं और सबसे अच्छी चीच कहा है परिवार के लोगों को दूर-दूर के रिस्तेदारों से भी इनकी बहुत अच्छी पकड़ इनकी जातार तीन बार जीते हैं अच्छे उच्छे पद पे भी पांच अंक वाले वेक्तियों को देखा गया है जैसे सिवराज सिंग चोहान हो गए इसमिती रानी हो गई सुसमा सोराज हो गई योगी आदितनात जी हो गए बाला साब ठाकरे जी हो गए राज बबबर भी हो ऐसे कई लोग पांच अंक से आते हैं खेलों में भी इस अंक के जातकों की पहुत रूची होती है ये खेल फिल्ड में भी काफी अच्छे देखे गए जैसे विराज कोहली और भी कई ऐसे प्लेयर हैं जो इस अंक से आते हैं कई बार इस अंकों में ये भी देखा गया है कि emotional सोसन होने के कारण कई बार तनाओं में आते हैं और तनाओं में आके कहीं न कहीं ये आध्यात्म की तिरफ भागते हैं और जाके एक सादू सन्यासी जैसी जिन्दगी भी जीना पसंद करते हैं एक आंकी हो जाते हैं अपनी बात उस समय खुल के नहीं बोलते हैं तो अगर सादू सन्यासी के रूप में भी देखा गया है तो ये अंक वहाँ भी अपनी एक पहचान बना के रखा हुआ पांच अंक का लकी नमबर होता है एक नमबर एक नमबर क्यों? क्योंकि पांच अंक को प्रिंस कहा या एक अंक को सूरे का नमबर कहा गया है प्रिंस मतलब राजकुमार सूरे मतलब राजा दूसरा दो अंक तीसरा छे अंक और चौता आठ अंक सबसे प्रिये नमबरों में आते हैं अगर इनका सत्रू देखे तो पांच अंक का कोई विशेश सत्रू अंक नहीं होता है। लेकिन सबसे ज़्यादा ये देखने को मिला है कि नौ अंक और साथ अंके के कारण इन्हें जीवन में कई बार परिसानिया या तनाओ का सामना करना पड़ा है। अगर जीवन में किसी तरह का कोई परिसानिया या समस्या आए तो उन्हें क्या करना चाहिए। लेकिन समस्ट परिसानिया या या और साथ जया येकिन साथ परिसानिया ये।